दोस्तों, भारतीय मुसलमानों को लेकर के अपनी छवि लगातार धोने की कोशिश केंद्र की मोदी सरकार कर रही है और अपनी छवि को भी बचाने की कोशिश दुनिया भर में की जा रही है। पिछले महीने जिस तरीके से अमेरिकी दौरे पर भारतीय मुसलमानों को लेकर के तीखा सवाल देश के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी से पूछा गया, उसकी फजीहत दुनिया ने देखी कि किस तरीके से देश के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने भारतीय मुसलमानों को लेकर के अपना बयान भी जारी किया और पानी पी पी करके उन्हें यह जवाब देना पड़ा। और उसके बाद ये दिखाने के लिए कि वो मुसलमानों के लिए कितने करीबी हैं, मिस्र की मस्जिद में जाकर के दौरा भी करते हैं। पर यह मामला यहीं रुकने वाला नहीं था। अमेरिकी और मिस्र के दौरे से लौटने के बाद यूनिफॉर्म सिविल कोड का बम जो है वो फोड़ दिया गया देश की जनता के बीच में और भारतीय मुसलमानों को लेकर के तीखी टिप्पणी होने लगी। और जब देश में इसका विरोध यूनिफॉर्म सिविल कोड को लेकर के चल रहा है तो इसी बीच छह दिवसीय दौरे पर सऊदी अरब के पूर्व न्याय मंत्री और मुस्लिम वर्ल्ड लीग के महासचिव का छह दिवसीय दौरा भारत में रखा जाता है। और इसी दौरे के दौरान मीडिया सुर्खियां बताता है कि देखिए कैसे भारत सरकार की तारीफों के पुल बांधने का काम सऊदी अरब द्वारा किया गया, कैसे ये कहा कि हर धर्म का सम्मान जो है वो देश में होता है। और असल में सऊदी अरब मुस्लिम वर्ल्ड लीग के महासचिव ने भारत में आकर के भारत सरकार को आईना दिखाने का काम किया, वो भी अजीत डोभाल के सामने बैठ करके आंखों में आंखें डाल करके ये डंके की चोट पर कहा जिसे गोदी मीडिया ने छुपा दिया। ये कहा गया खासतौर पर कि भारतीय मुसलमानों को अपने मुसलमान होने पर गर्व है। वो दुनिया के किसी भी कोने में जाते हैं, वो साफ तौर पर कहते हैं कि उन्हें भारतीय होने पर गर्व है और यहां देश में उन्हें प्रताड़ित किया जाता है कि उन्हें दूसरे देश भेजा जाएगा। सीए एनआरसी के दौरान डर दिखाने की कोशिश होती है और इन्हीं के नेता कहते हैं मिनट मिनट पर पाकिस्तान भेज देंगे। और यही मुस्लिम वर्ल्ड लीग के बड़े नेता सऊदी अरब से भारत के छह दिवसीय दौरे पर आकर के कहते हैं कि हर भारतीय मुसलमान को अपने भारतीय होने पर गर्व है। इस बात को कैसे मीडिया ने नजरअंदाज किया है और कैसे आंख में आंख डाल करके डंके की चोट पर तमाम बातें जो हैं वो अजीत डोभाल के सामने भारतीय मुसलमानों को लेकर के कही हैं। उनके कई सारांश आपके सामने रखूंगा, जहां छह दिवसीय भारत दौरे पर आए सऊदी अरब के पूर्व न्याय मंत्री और मक्का स्थित मुसलमानों के प्रभावशाली संगठन मुस्लिम वर्ल्ड लीग के महासचिव मोहम्मद बिन अब्दुल करीम अल ईसा ने मंगलवार को कहा कि भारत के मुसलमानों को भारतीय होने पर गर्व है। उन्होंने कहा कि भारत दुनिया में सह अस्तित्व का सबसे बेहतरीन उदाहरण है, जहां वहां के मुसलमानों को दुनिया के किसी भी कोने में रहें, वो सबसे पहले यही बोलते हैं कि वो भारतीय हैं और भारतीय होने पर उन्हें गर्व है। इस्लामिक कल्चर सेंटर के इवेंट में अल ईसा के साथ भारत के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार अजीत डोभाल भी मौजूद रहे। इस्लामिक कल्चर सेंटर में एक इवेंट के दौरान बोलते हुए अल ईसा ने कहा कि हम जानते हैं कि मुस्लिम भारत की विविधता का एक अहम हिस्सा है। भारत के मुस्लिमों को अपने भारतीय होने पर गर्व है। धर्म सहयोग का एक जरिया हो सकता है। हम समझ विकसित करने के लिए हर किसी से बात करने को भी तैयार हैं। भारत ने मानवता के लिए बहुत कुछ किया है। भारत से अस्तित्व का दुनिया में सबसे बेहतरीन उदाहरण बन करके उभर रहा है। जहां समाचार एजेंसी की रिपोर्ट के मुताबिक मुस्लिम वर्ल्ड लीग के महासचिव ने भारत के गौरवशाली इतिहास की तारीफ करते हुए कहा कि संस्कृतियों के बीच संवाद स्थापित करना समय की मांग है। जहां भारत के इतिहास का जिक्र किया और यह बताया कि भारत में कैसे सभी धर्मों को मानने वाले लोग अपनी अपनी आस्था के साथ एक साथ कंधे से कंधा मिला करके चलते हैं। और बीते दिनों में ये तस्वीर बिल्कुल बदली जा रही है और भारत का अस्तित्व भी सभी धर्मों को साथ में लेकर के चलने वाला बना हुआ है। ये अजीत डोभाल के सामने बोला गया और भारत के जो धरोहर हैं, इतिहास हैं, उसका भी जिक्र किया गया और तमाम चीजें सामने रखी गई, जहां उन्होंने कहा कि हम भारत के इतिहास और विविधता की तारीफ करते हैं। संस्कृतियों के बीच एक संवाद स्थापित करना ही समय की मांग बन करके उभरा है।
विविधता संस्कृतियों के बीच बेहतर रिश्ते कायम करती है। डायलॉग जो हैं वो एक दूसरे के बीच की दूरियों को कम करते हैं। मुस्लिम वर्ल्ड लीग दुनिया की विभिन्न संस्कृतियों से जुड़ा हुआ है, विविधता में एकता के बेहतर रास्ता खोज रहा है। हिंदू मुसलमान में मेरे बहुत सारे दोस्त हैं और ये मुस्लिम वर्ल्ड लीग के महासचिव ने भारत में आकर के ये बयान दिया, जहां उन्होंने साफ तौर पर कहा कि कई हिंदू ऐसे हैं जो मेरे खास दोस्त हैं। और यहां किस तरीके से कहा जाता है कि मुस्लिम देश में हिंदुओं के साथ क्या हो रहा है, और ये आईना खुद भारत में आकर के भारत सरकार को दिखाया गया है महासचिव द्वारा, जहां उन्होंने तमाम बातों को सामने रखा। उन्होंने भारत के संविधान की भी तारीफ करते हुए आगे कहा, सहिष्णुता हमारे जीवन का अंग होना चाहिए। भारत एक हिंदू बहुल राष्ट्र है, बावजूद इसके इसका संविधान धर्मनिरपेक्ष है। भारत एक हिंदू बहुल राष्ट्र है पर संविधान के हिसाब से चलता है, इसलिए देश का संविधान ही सर्वोपरि है। हम धर्मों के बीच में समझ को मजबूत करना चाहते हैं। विश्व में नकारात्मक विचार फैलाए जा रहे हैं। हमें एक समान मूल्यों को मजबूत करने के लिए काम करना चाहिए। और ये साफ तौर पर कहा कि भारतीय मुसलमानों को लेकर के जो देश की छवि दुनिया भर में बिगड़ रही है, उसे दुरुस्त करने की जरूरत है, उसे ठीक करने की जरूरत है, जहां इस्लाम दूसरों को माफ करना सिखाता है। अल ईसा ने आगे कहा कि मुस्लिम वर्ल्ड लीग सबके साथ बातचीत के लिए तैयार रहता है। इस्लाम में बस सहिष्णुता की बात नहीं बताई गई है, बल्कि इस्लाम दूसरों को माफ करना सिखाता है। उन्होंने कहा कि भारत पूरी दुनिया के लिए एक प्रेरणा है, क्योंकि ये हर किसी से बातचीत के लिए तैयार रहता है। भारत के साथ हमारी समझदारी पूरी दुनिया के लिए एक संदेश बन चुकी है। और ऐसे समय में अल ईसा भारत आए हैं जब यूनिफॉर्म सिविल कोड को लेकर के देश में एक बहस छिड़ी हुई है और यह साफ तौर पर बताया जा रहा है कि दुनिया भर में जो भारत सरकार की छवि भारतीय मुसलमानों को लेकर के बिगड़ी है, उसी को ठीक करने के लिए सऊदी अरब मुस्लिम वर्ल्ड लीग के महासचिव का छह दिवसीय भारत दौरा कराया गया है।
जहां अल ईसा ने छह दिवसीय भारत यात्रा जो सोमवार को शुरू हुई, उनकी इस यात्रा का उद्देश्य धर्मों के बीच जो नफरत फैल रही है और भारत की राजनीतिक और धार्मिक नेताओं को इस्लामी दुनिया के अग्रणी संस्था से जोड़ना है। उनके इस दौरे में पीस डिप्लोमेसी, शांति के लिए कूटनीतिक के तौर पर भी देखा जा रहा है, क्योंकि मुस्लिम वर्ल्ड लीग को सऊदी अरब फंडिंग करता है। मुस्लिम वर्ल्ड लीग मुस्लिम दुनिया का सबसे बड़ा एनजीओ है जिसकी मुस्लिमों के बीच गहरी पकड़ है। इधर मुस्लिम वर्ल्ड लीग का दुनिया भर के मुसलमानों के बीच बहुत बड़ा प्रभाव है। अल ईसा विश्व के मुसलमानों के बीच काफी लोकप्रिय हैं। यूसीसी पर बहस के बीच उदार इस्लाम के समर्थक ईसा का भारत आना और बड़े नेताओं से मिलना ऐसे में महत्वपूर्ण हो जाता है, जिसकी तस्वीरें लोगों के सामने आ रही हैं। और ये डंके की चोट पर जो मेन स्ट्रीम मीडिया ये दिखा रहा है कि देखिए कैसे तारीफों की पुल बांधी, यहां तारीफों के पुल नहीं, आंख में आंख डाल करके आईना दिखाने की कोशिश सऊदी अरब द्वारा की गई है। हर एक तस्वीर आपके साथ साझा करता रहूंगा। दीजिए इजाजत, शुक्रिया।